हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। EMRS यानी कि एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल में टीजीटी और पीजीटी की वैकेंसी आ चुकी है, प्रिंसिपल की भी वैकेंसी आ चुकी है। तो अगर आपने नहीं भरा है तो जाकर भर लीजिए फॉर्म को। फिलहाल इस वीडियो में हम लोग टीजीटी मैथ के सिलेबस को देखेंगे, हर एक टॉपिक को देखने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे किन टॉपिक को पढ़ना है और किन टॉपिक को नहीं पढ़ना है। क्लियर होगी बातें? तो चलिए इस वीडियो में हम लोग जो है पूरी बातों को जानने की कोशिश करेंगे। ऑफिशियल सिलेबस क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या होता है, मार्किंग स्कीम क्या होती है, each and everything crystal clear आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। इसके बाद जो है आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। पहला सवाल, एक्चुअली वीडियो को शुरू करेंगे उससे पहले थोड़ी बहुत आपकी मैथ, मैथ की जो है टेस्ट ले ली जाए। सबसे पहले आपको बताना है x to the power zero की वैल्यू क्या होगी। बहुत ही आसान सवाल है, बार बार मैं पूछता हूँ। दूसरा सवाल आप लोगों के लिए ये रहा, आपको एक लीनियर पॉलिनोमियल का एग्जाम्पल बताना है। जी हाँ, लीनियर पॉलिनोमियल का एग्जाम्पल बताना है। दूसरा आपको जो है एक बाइनोमियल का, बाइनोमियल जो पॉलिनोमियल है उसका एग्जाम्पल बताना है। तो नीचे कमेंट में तीनों सवालों का जवाब आपसे चाहिए। सिंस आप मैथ के स्टूडेंट हो तो आपको पता होना चाहिए ये सारी बातें, ठीक है। चलिए एक एडिशनल क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, क्वेश्चन नंबर फोर। देखूंगा इस क्वेश्चन का जवाब कौन-कौन देता है। आपको बताना है रूट एक्स, ठीक है ना, रूट एक्स स्क्वायर जो है ये पॉलिनोमियल है अथवा नहीं है। नीचे कमेंट करके इसका जवाब दीजिएगा, ठीक है। क्लास टेंथ में ये सारी बातें आपको देखने को मिलती है। तो चलिए सिलेबस को स्टार्ट करते हैं। रियल नंबर के साथ हम लोग जो है स्टार्ट करेंगे। रियल नंबर में क्या-क्या बातें दी गई है देखिए। सबसे पहले ना पार्ट ए और पार्ट बी में आपका सिलेबस है। मैं सिर्फ आपको सब्जेक्ट कंसर्निंग की डिटेल सिलेबस बता रहा हूँ। कॉमन पेपर जो है सभी लोगों के लिए एक है, जिसमें जीके, जीएस, करंट अफेयर्स भी है, याद रखिएगा। उन उसकी सिलेबस के लिए जो है लिंक मैं नीचे कमेंट सेक्शन में मैं देने की पूरी कोशिश करूंगा। वहां नहीं मिलता हो तो डिस्क्रिप्शन में एक बार ज़रूर चेकआउट, चेकआउट कर लीजिएगा, वहां से आपको जो है उसकी लिंक मिल जाएगी। देखिए पहले जीके जीएस पूछा जाएगा, रीजनिंग भी आपसे सवाल जो है रीजनिंग के सवाल आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। रीजनिंग के अलावा जो जनरल मैथमेटिक्स है वो भी आपसे सवाल पूछा जाएगा, जैसे profit loss, ratio proportion, train वाले क्वेश्चन, तो मैथ से भी क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। जनरल वाले की बात कर रहा हूँ, कॉम्पिटिटिव मैथ की। चौथे नंबर पे देखिए आपसे क्या पूछा जाएगा, पेडागॉजी भी पूछी जाएगी, और लैंग्वेज पेपर में, लैंग्वेज पेपर में आपसे जो है हिंदी इंग्लिश के भी सवाल पूछे जाएंगे। तो इन चीज़ों को आप लोग जो है एक बार ज़रूर कर लीजिएगा। फिलहाल अब मैथ्स के सिलेबस को अगर आप देखोगे तो देखिए मैथ बहुत बड़ा सिलेबस इन्होंने दे रखा है। देखो यहाँ से आपको दिख जाएगा, ये देखो पूरा सिलेबस है। खैर कोई बात नहीं, मेरी पूरी जिम्मेदारी है कि मैं आपको पूरी सिलेबस की जानकारी दूँ। बाय the way पहले रियल नंबर के साथ स्टार्ट करते हैं। आपको रियल नंबर का जो प्रेजेंटेशन है, इंटीजर क्या होता है, रैशनल नंबर क्या होता है नंबर लाइन पे, इसको ढूंढ लेना है, समझ लेना है। क्लास नाइन्थ और टेंथ के R S Agarwal, R D Sharma और एनसीईआरटी को मैं थोड़ा सा प्रेफरेंस नहीं दूंगा। एनसीईआरटी के लिए जो है टॉपिक को समझने के लिए जो है आप एनसीईआरटी का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन सवाल ज़्यादा से ज़्यादा बनाने के लिए आपको आर एस अग्रवाल और आर डी शर्मा के पास जाना ही होगा। जो मैथ को डीपली समझते हैं वो मेरी बात से सहमत होंगे। अगर आप सहमत हो तो नीचे जो है कमेंट करके यस जरूर लिखना, ताकि मुझे समझ में आ जाए कि कितने लोग मेरी बात से सहमत हैं। फिलहाल आगे देख लेते हैं। आपको रिप्रेजेंटेशन ऑफ टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग डेसिमल के बारे में पढ़ना है। क्लास टेंथ, पूरी तरह से क्लास टेंथ है। On number line through the successive imagination, sorry magnification है ये, इसे पढ़ लेना है। क्लियर हो गई बात है। अब देखो दूसरे टॉपिक में रैशनल नंबर को रेकरिंग डेसिमल, जो टर्मिनेटिंग डेसिमल है उसे पढ़ना है। एग्जाम्पल ऑफ नॉन रेकरिंग पढ़ना है, नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल को पढ़ना है। Existence of non rational number यानी कि जिसे क्या बोला जाता है इररेशनल नंबर, वो पढ़ लेना है। उसका जो प्रेजेंटेशन है नंबर लाइन पे कैसे होता है, जैसे रूट टू को देखना, ये क्लास नाइन्थ में है। रूट टू को कैसे आप नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करोगे, रूट फाइव को कैसे रिप्रेजेंट करोगे, रूट सेवन को कैसे रिप्रेजेंट करोगे, इस तरह के सवाल आपसे पूछ लिए जाते हैं। आगे देख लीजिए, explaining, explaining the every real number is represented by a unique point on the number line and conversely every point on a number line represent a unique real number. इसके बारे में आपको पढ़ लेना है। ये तो नंबर लाइन की बात हो गई। अब देखिए लॉ ऑफ एक्सपोनेंट और इंटीग्रल पावर, रैशनल एक्सपोनेंशियल के बारे में पढ़ना है पॉजिटिव रियल बेस के साथ, रैशनलाइजेशन ऑफ रियल नंबर। देखो क्लास नाइन्थ को अच्छे से पढ़ जाइए, अभी तक मैंने जितनी भी बातें करी क्लास नाइन्थ की। अब देखिए Euclid division lemma class tenth में मिलेगा आपको, कहाँ मिलेगा? क्लास टेंथ में। Fundamental theory of arithmetic progression, AP की बात हो रही है, तो ये भी आपको कहाँ मिलेगा? क्लास टेंथ में मिलेगा। Expect expansion of rational number in term of terminating and non terminating recurring decimal, ये आपको नाइन और टेन दोनों में मिलेगा। तो नाइन टेंथ के आर एस अग्रवाल को खोलने का वक्त आ गया है, उसे जरूर पढ़ लें आप, आपका काम यहाँ से बन जाएगा। नाइन टेंथ का ये सिलेबस था। आगे देखिए एलिमेंट्री नंबर थ्योरी के बारे में देखिए, ये पढ़ना है आपको, पियानो का axiom, principle of induction, first principle, second principle, third principle आपको पढ़ लेना है। बेसिक्स रिप्रेजेंटेशन थ्योरम पढ़ना है, ग्रेट इंटीजर फंक्शन पढ़ना है और टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी, समझ रहे हैं, यूक्लिड का एल्गोरिथम पढ़ना है। देखिए द यूनिक फैक्टराइजेशन पढ़ना है, फैक्टराइजेशन थ्योरम जो है उसे पढ़ लेना है, कॉन्ग्रुएंस पढ़ना है, चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम, जी हाँ चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा होगा, I don't know कि सेम वन टू थ्री फोर फाइव कहाँ था, बट ये तो था ग्रेजुएशन में था। Sum of divisor of a number, उसके बाद देखो यूलस टोट्रियर फंक्शन पढ़ना है, theorem of Fermat and Wilson, ये दो साइंटिस्ट थे, उनका थ्योरम को पढ़ लेना। ये यहाँ पे थोड़ा सा जो है थ्योरम वाला पार्ट है। चलिए आगे देखते हैं। मैट्रिक्स में R one, R two, R three, ठीक है, as a vector space over R, ये पढ़ लेना है। कॉन्सेप्ट ऑफ आर एन को पढ़ना है, standard basic of each them, इसे पढ़ लेना है आपको। लीनियर इंडिपेंडेंस को पढ़ना है और इसके क्या एग्जाम्पल है ना वो आपको पढ़कर जाना है। अब देखिए कुछ मैं मोटा मोटी बातें आपको बता दूं।
रैंक ऑफ मैट्रिक्स पढ़ना है और इसका सॉल्यूशन पढ़ना है। और देखिए जो आप reduction of di diagonal form पढ़ोगे मैट्रिक्स का, वो थ्री ऑर्डर तक आपको पढ़कर जाना है। Computation of matrix inverse using elementary row operations, ये आपको पढ़कर जाना है। Solution of a system of a linear equation using matrix, इसे पढ़ लेना है। अब देखो बात करते हैं पॉलिनोमियल की। पॉलिनोमियल के बारे में अगर मैं बताऊं तो क्लास नाइन्थ और टेंथ में फिर से आपको पॉलिनोमियल के बारे में मिलेगा, ठीक है। पॉलिनोमियल के बारे में देखिए, definition of a polynomial in one variable की बात हो रही है यहाँ पे। जैसे कि एग्जांपल मैं लिख दूं x square minus three x plus two, ये क्या है? ये है आपका वन वेरिएबल पॉलिनोमियल, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं, इसको एग्जाम्पल के साथ पढ़ना है और काउंटर एग्जाम्पल भी पढ़ लेना है। इसका टर्म क्या होता है, जीरो पॉलिनोमियल किसे कहते हैं, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल किसे कहा जाता है। देखो अगर मैं बोलूँ x to the power three है और यहाँ पे फोर है तो इसकी डिग्री क्या होगी, देखो ये थ्री हो जाएगी। लेकिन अगर मैं बोल दूँ x square minus two x और प्लस सेवन, तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी दोस्तों? तो देखो जो सबसे बड़ा पावर होता है उसे डिग्री कहा जाता है। मैं ज्ञान यहाँ पे नहीं झाड़ूंगा, सिलेबस बताने वाली बात है तो मैं बताता जा रहा हूँ। तो डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल पढ़ लेना है, constant linear quadratic cubic polynomial को पढ़ लेना है, मोनोमियल बाइनोमियल ट्राइनोमियल। देखिए थोड़ा सा ज्ञान झाड़ देता हूँ, आदत से मजबूर हूँ। देखो x square plus two x plus three, ये क्या है आपका ट्राइनोमियल है। ये क्या है, ट्राइनोमियल है, तीन पद है, ट्राइनोमियल हो गया। अगर पावर थ्री आ जाए तो इसे क्यूबिक पॉलिनोमियल कहेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को पढ़ना है और इसके जो, जो आइडेंटिटीज हैं उसे पढ़ लेना है, यूज ऑफ फैक्टराइजेशन पढ़ना है और सिंपल एक्सप्रेशन ऑफ रेडिक्यूबल और उसके जो पॉलिनोमियल है उसे पढ़ लेना है। पॉलिनोमियल बहुत ही आसान है, नाइन टेंथ को पढ़िए, काम बन जाएगा आपको। आगे देखो linear equation in two variable बड़े काम की है, बट देखो आप फंसोगे कहाँ मैं वो बता देता हूँ। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस को जरूर सॉल्व कीजिएगा। One upon root x by one upon root y is equal to two है। और एक और एग्जाम्पल मैं दे देता हूँ, three upon root x minus one upon root y is equal to minus three है। तो आपको जो है एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करना है। इस तरह के प्रश्न बनेंगे, कहाँ मिलेगा, आर एस अग्रवाल में। और जो वर्ड प्रॉब्लम है, I repeat, जो वर्ड प्रॉब्लम है वो बहुत ही मुश्किल होता है। वर्ड प्रॉब्लम को ध्यान में देख लीजिएगा, जो स्टीम वगैरह के क्वेश्चन है ना, वर्ड प्रॉब्लम्स को ध्यान में देखने की बात आपको एक्चुअली ध्यान में रखना ही होगा। आगे देखिए एल्जेब्रिक और ग्राफिकल सॉल्यूशन को ढूंढ लेना है। देखो जैसे कि क्वेश्चन कभी-कभी ये आ जाता है ना, ये खैर पॉलिनोमियल का क्वेश्चन है कि अगर ये है, अब देखो मैं आप लोगों से जानना चाहूँगा ये इसमें जो है आपको कितने जीरोज़ मिलेंगे, नीचे कमेंट करके बताइएगा। इस ग्राफ को अगर मैं y बोल दूं, ये आपका y dash है, ये x है और ये x dash है, तो आपको इसमें कितने पॉलिनो एक्चुअली यहाँ पे कितना जीरोज़ आपको मिलेगा, तो कमेंट करके नीचे बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा हूँ मैं, अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे quadratic equation class tenth, class tenth को पढ़ लेना, केवल जो रियल रूट आते हैं वो। अब देखो आपको पता ही होगा d इक्वल टू जीरो तभी ये रियल रूट आता है, d जब ग्रेटर देन जीरो होता है और d जब लेस देन जीरो हो जाता है तो ये इमेजिनरी फॉर्म हो जाता है। तो इसे जरूर आप पढ़ लीजिएगा, क्लास टेंथ में आपको ये मिलेगा। फैक्टराइजेशन पढ़ना है by completing the square, square बनाकर जो पढ़ने का होता है ये क्लास टेंथ में है, बिल्कुल क्लास टेंथ में है। क्वाड्रेटिक फार्मूला को यूज करना है। अब देखिए relationship between discriminant and natural rule को पढ़ना है। इसके अलावा जो relation between roots and coefficient को पढ़ना है, इसे जरूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा। कॉमन रूट क्या होता है वो पढ़ लेना है। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एपी सम भी पढ़ना है आपको, एस एन वाला भी फॉर्मूला पढ़ना है और ए एन वाला भी फॉर्मूला, या फिर आप टी एन बोलो, दोनों both are the same thing, ठीक है, इसे पढ़ लेना है। आगे देखिए इनइक्वालिटीज़ को पढ़ना है, जिसमें elementary inequalities, absolute value inequalities का क्या मीन है, कॉस स्क्वायर इनइक्वालिटी को पढ़ना है, ये चीज़ों को पढ़ लेना है। अब देखिए कॉम्बिनेशन में आपको principle of inclusion, exclusion, pigeon hole principle को पढ़ना है, रैकर्स रिलेशन को पढ़ना है, बाइनोमियल कोफिशिएंट्स को पढ़ लेना है। अब बात करते हैं कैलकुलस की। देखो अब ट्वेल्थ की सिलेबस आपको देखने को मिलेगा, सेट पढ़ लेना है, इसके फंक्शन को पढ़ना है, ग्राफ्स पढ़ लेना है, पॉलिनोमियल साइन कोसाइन का क्या होता है, एक्सपोनेंशियल और लॉगरिथम फंक्शंस क्या होते हैं, स्टेप फंक्शन क्या होता है, लिमिट क्या होती है, कंटिन्यूटी क्या होता है, डिफरेंशिएशन क्या होता है, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में खास करके ट्वेल्थ वाली चीज़ों को पढ़ लेना है। फिर से आर एस अग्रवाल आप खरीद लो, पुराने वाले हैं तो उनसे जो है काम लेने की शुरुआत करो। Method of differential like a chain rule, chain rule में आप करते थे ना, जैसे सपोज कर लो x to the power three है, या फिर इसे कैसे आप चेन रूल में डिवाइड करते थे, सबसे पहले जो है आप इसे करते थे डी एक्स के रिस्पेक्ट में, फिर डी एक्स को करते थे डी एक्स के रिस्पेक्ट में। तो आपको पता ही है, देखो थोड़ी सी ज्ञान झाड़ने की आदत है इसलिए मैंने लिख दिया यहाँ पे ताकि आप चीज़ों को आसानी से समझ पाओ। आगे देखो, आगे अगर आप जाओगे तो यहाँ पे भी आपको देखिए प्रोडक्ट ऑफ रूल दिखेगा, second order derivative of formula दिखेगा, इंटीग्रेशन दिखेगा, तो पढ़ लीजिए इसे जाकर, फिर से खोल लीजिए इंटीग्रल फंक्शन को। अब देखिए एक्सक्लूडियन ज्योमेट्री पढ़ना है, जिसमें एक्सियम पोस्टुलेट को पढ़ लेना है, the five postulate and Euclid, class tenth की बात हो रही है यहाँ पे, टेंथ वाली चीज़ों को पढ़ना है। और कुछ देखिए, कुछ जो सेवा थ्योरम है या फिर ये जो सारे थ्योरम है, नाइन पॉइंट सर्कल है, सिम्पसन लाइन है, इन चीज़ों को पढ़ने के लिए देखिए स्क्रीनशॉट आप ले लो और गूगल पे या फिर वहाँ से पीडीएफ वगैरह मिलती है तो डाउनलोड करके इसे अच्छे से समझ लीजिए, पढ़ लीजिए। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की बात करूं, क्लास टेंथ को पढ़ना है आपको, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट कैसे होता है, सेक्शन फार्मूला क्या होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल कैसे निकालते हो, क्लास टेंथ से काम चलेगा आपका। आगे देखिए एरिया एंड वॉल्यूम की बात करूं तो ट्रायंगल का formula, Heron's formula, class ninth वाले बुक को निकालिए, सारी जानकारी आपको वहां से मिल जाएगी। एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल कैसे निकालते हैं, सरफेस एरिया, लेटरल एरिया या को भी जो है हम लोग सरफेस एरिया बोलते हैं। Volume of cube, cuboid surface को निकाल लेना है। हेमिस्फीयर भी इंक्लूडेड है यहाँ पे। राइट सर्कुलर सिलेंडर को भी निकालना है, कोन को भी निकालना है और फ्रस्टम को भी निकालना है। बाल्टी का जो क्षेत्रफल वगैरह होता है यहाँ से निकाला जाता है, उसे पढ़ लीजिएगा। एरिया ऑफ सर्कल पढ़ना है क्लास टेंथ। तो देखो क्लास नाइन और टेंथ वाले बुक को पढ़िए, काम आपका बन जाएगा। कम से कम एनसीईआरटी तो पढ़ ही लो। ट्रिगोनोमेट्री में देखिए ratio of acute angle of right angle triangle पढ़ना है, रिलेशनशिप बिटवीन द रेशन जो वो है वो पढ़ लेना है। ट्रिगोनोमेट्री आइडेंटिटीज देखो ये से sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। तो इस तरह के जो तीन चार आइडेंटिटीज हैं उसे पढ़ लेना है, ठीक है। हाइट एंड डिस्टेंस पढ़ लेना है। स्टैटिक्स में देखिए, स्टैटिक्स में आपको collection of data, representation of data, tabular form, ungrouped और grouped, histogram, frequently polygon, qualitative analysis of data to choose the correct form of representation of corrective data, mean median mode, mode of grouped data को पढ़ लेना है। Mean median mode data of grouped data, देखो क्या है ये, कैसे सिलेबस ये लिखते हैं, एक ही चीज़ को दो बार लिख रखा है, खैर कोई नहीं, ज़्यादा फ्रस्ट्रेट नहीं होना है। कम्यूटेटिव फ्रीक्वेंसी ग्राफ को भी पढ़ लेना है। आखिरी, आई होप कि ये आखिरी हो, जी हाँ ये देख लो ये आखिरी ही है। प्रोबेबिलिटी की बात करूं तो एलिमेंट्री प्रोबेबिलिटी, बेसिक लॉ जो है वो पढ़ लेना है, डिस्क्रिप्टिव और कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल को पढ़ लेना है, मैथमेटिक्स एक्सपेंशन को पढ़ना है, मीन वेरिएंस ऑफ बाइनोमियल को पढ़ लेना है। तो ये चीज़ें थी यहाँ पे। अब एक और बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, अगर आप मेरे हैंड रिटन नोट्स लेना चाहते हो टीजीटी मैथ्स के, तो आपको ये 599 में अवेलेबल करा दिया जाएगा। पहली बात, अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेना है, K B S, N B S, D triple S B, atomic energy education society और भी जो अलग-अलग राज्यों में टीजीटी के एग्जाम हुए हैं कंडक्ट, उसके previous year question paper seventy rupees में मिल जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. Video अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों सहेलियों तक जरूर शेयर करें, साझा करें, उन तक पहुंचाएं। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। Have a good day, thank you so much.